हेलो फॉर्थ क्लास स्टूडेंट्स आई होप ओल अर गूड आई होप आप अपनी स्टडी कंटिन्यू कर रहे होंगे बेटा लास्ट वेडियो में मैंने आपको न्यू चैप्टर सुरू कराया था लेशन सिक्स जिसका नाम पैंडोरा बोक्स था ओके इसमें हमने आपको य और वाइव जो एपी मीथियस होता है और पैंडोरा होता है वो अपने जीवन जो वैतित कर रहे होते हैं खुसी-खुसी ओके बचो और फिर उसके बाद उसका एक दोस्त आता है मरकरी जो एक लकडी का बोक्स लेकर आता है उसे उसके घर में रखने के लिए अपने दोस्त जा रहा होता है तो लास्ट वीडियो में हमने बेटा पेज नंबर 40 में यही पड़ा था ओके आई होप आपको समझ में आ गया हो अब हम अपना लेसन जो है continue करते हैं सारे बच्चे अपनी बुक ओपन कर लीजिए और जैसे जैसे मैं लाइन वाइस पढ़ती हूं आप भी मेरे साथ साथ पढ़ते जाना और समझते जाना ध्यान से सुनना बेटा अब हम अपना जो लेसन है वो continue करते हैं उसने कहा कि जब मैं वापस आ जाऊंगा तो मैं अपने इस बोक्स को ले जाऊंगा don't worry we'll take care of the box said Epimetheus Epimetheus ने अपने दोस से कहा कि तुम चिंता मत करो हम आपके जो बोक्स है उसकी देखबल सही से करेंगे put it in a corner of our house I will be safe there Epimetheus suggestion suggested होता है सुजाओ देना तो Epimetheus ने कहा अपने दोस से इसको तुम घर के एक कोने में रख दो वहाँ पर यह सेफ रहेगा I want you not to open it said Mercury Mercury ने कहा कि मैं तुम्हें आगा कर रहा हूं यह बता रहा हूं कि इस बोक्स को तुम open मत करना यह जैसे बंद है इसको ऐसे ही रहने देना you need not worry Mercury replied Epimetheus Epimetheus ने कहा अपने दोस से तुम चिंता मत करो हम इसको open नहीं करेंगे he helped him to place the wooden box in the house उन्होंने उसे जो लकडी का बोक्स था अपने दोस को उसके घर में रखने के लिए मदद की to assure him Pandora said we won't even look at it उसने विश्वास दिलाया Pandora ने उस बोक्स की तरफ देकर तुम चिंता मत करो हम इस बोक्स को नहीं हो लेंगे then he disappeared फिर वह जो उसका दोस था वो गायब हो गया disappeared मिन हो था गायब हो ना वो चला गया अपनी आत्रा के लिए but Pandora was filled with uncancable curiosity to know what was there in the box जो Pandora थी वो बोक्स में क्या है यह जानने के लिए उस सुक थी हाला कि उसने उसे मना कर दिया कि हम नहीं कोलेंगे फिर भी उसके मन में जिग्यासा थी curiosity थी कि भई इस बोक्स में आखिर क्या है जो वो बंद कोलने के लिए भी मना कर गया वो देखने के लिए उस सुक थी she left Epimetheus and sneaked into the room alone उसने Epimetheus को अकेला छोड़ कर बहारी रूम में अकेली चली गई sneaked होता है आँख बचा कर उसे चुपचाप अंदर अपने रूम में चली गई Pandora ran quarters the box and knelt it down जो Pandora थी वो डिबे की तरफ दोड़ी उस बोक्स की तरफ दोड़ी और उसे नीचे गिरा दिया इट वाज ए नाइस लुकिंग बोक्स उसे देखकर उसने कहा कि यह है तो बहुत अच्छा बोक्स है बहु सुन्दर बोक्स है Around the box was a strong golden coat tied in a tight note वो उस डिबे के चारो तरफ घूम कर कहने लगी चारो तरफ घूमने लगी और देखने लगी कि उस बोक्स के उपर बहुत मजबूत सोने का golden का coat लगा हुआ है जो एक tight guard से बंदा हुआ है बिल्कुल tight guard से बंदा हुआ है There was a whispering sound coming from the box Box में से एक whispering होता है तेज आवाज आना Box में से एक मतलब तेज आवाज आ रही थी भीन बिनार्ट के या whispering जैसे वह थी चिड़िया जो मक्या होती है उसकी ऐसे आवाजे आ रही थी Pandora listened but could not make out what it was Pandora ने वह आवाजे सुनी पर यह पता नहीं लगा रही थी कि इस box में क्या है किस चीज की आवाज आ रही है तो students मैंने आज आपको page number 41 read कराया है I hope इसकी आपको हिंदी समझ में नहीं आ गई होगी Otherwise फिर भी नहीं आती है तो आप मुझे WhatsApp पर या comment box में अपनी problem share कर सकते हैं Okay बच्चों, Bye, Have a Nice Day